राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम सुबह उठकर ऐसे कौन से काम करें कि हमारा जो जीवन है वो सुखमय हो जाए और हमारा सारा दिन भी अच्छा निकले। पहले तो हमें सुबह उठकर अपनी हथेलियों को देखना चाहिए और फिर हथेलियों को रगड़कर अपने मुंह पर तीन चार बार हाथों को फेरना चाहिए और उसके बाद हमें घर के मंदिर में जाना चाहिए। किसी मूर्ति को नहीं छूना है क्योंकि नहाए बिना मूर्तियां नहीं छूते। मंदिर में दूर से ही मंदिर को प्रणाम करना चाहिए, अपने भगवान के दर्शन करने चाहिए। और मंदिर में जैसे हमने गाय बछड़े की मूर्ति या कोई फ़ोटो रखी होती है या शंख रखा होता है तो उस पर भी हमारी नज़र पड़ती है, तो सुबह सुबह इनको पहले देखना भी बड़ा अच्छा होता है और हमें भगवान के भी दर्शन हो जाते हैं, हम भगवान का भी चेहरा देख लेते हैं। और गाय बछड़े को सुबह सुबह उठते ही देखना बड़ा अच्छा होता है और शंख पर भी नज़र हमारी पड़ जाती है, वो भी सुबह सुबह देखना बड़ा ही अच्छा होता है। और फिर हमें अपना जो मेन डोर है उस पर एक लोटा जल अवश्य ही डालना चाहिए। अगर फ्लैट वगैरह वगैरह में रहते हैं, जल डाल नहीं सकते ज़्यादा क्वांटिटी में, तो लोटे से जल लेकर दरवाजे पर और दहलीज पर छिड़क देना चाहिए, जिससे कि हमारे पितृ प्रसन्न होते हैं और देवताओं का आशीर्वाद हमें मिलता है। और हमें सुबह उठकर जैसे बच्चों की तस्वीर या हमारे माता-पिता की तस्वीर कोई भी हो तो उसे भी देखना बड़ा अच्छा होता है। अगर उठते ही हमारी नज़र उन पर पड़ जाए, उन तस्वीरों पर, तो ये भी बड़ा अच्छा रहता है, हमारा दिन बड़ा ही अच्छा निकलता है। तो हमें सुबह सुबह फूलों को भी अवश्य ही देखना चाहिए। जैसे कोई गमले वगैरह लगा रखे हैं तो उनमें अगर ग्रीनरी को हम देखते हैं या फूलों को देखते हैं तो भी हमारा मन बड़ा प्रसन्न होता है और फिर सारा दिन ही हमारा अच्छा निकलता है। इस तरह से हम सुबह उठकर अगर इनमें से किसी भी चीज़ को देख लेते हैं या सभी ही चीज़ें हमारे पास उपलब्ध है तो बहुत ही अच्छा है। फिर तो हर अच्छी चीज़ पर हमारी नज़र सुबह ही पड़ जाएगी और हमारा दिन अच्छा निकलेगा और हमारा जीवन भी सुखमय हो जाएगा। आशा है कि मेरा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल सिद्ध होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल सिद्ध हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।